Hello friends, welcome to my channel Study Vlogs with Shivendra. आज है 20 march 2022। आज हम लोग बात करेंगे 20 march 2022 के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन को। उससे पहले कल के क्वेश्चन को देख लेते हैं। कल का क्वेश्चन था हमारा कि भारत ने पल्स पोलियो कार्यक्रम कब शुरू किया? तो भारत ने पल्स पोलियो कार्यक्रम उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने पूछा था, गेम्स 24 इंटू सेवन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो गेम्स 24 इंटू सेवन के ब्रांड एम्बेसडर ऋतिक रोशन है। ओके, चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन को। आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। आज का पहला पॉइंट है हमारा कि मिस वर्ल्ड 2021 कौन बनी है? तो यह करोलिना बिलावस्का बनी है। मिस वर्ल्ड 2021 करोलिना बिलावस्का बनी है। अच्छा, ये कहाँ की रहने वाली हैं? यह पोलैंड की रहने वाली है। देखिए, जो मिस वर्ल्ड या मिस यूनिवर्स जो भी बनता है वो उसका नाम आप याद कर रखिएगा और कहाँ की रहने वाली हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम में कभी-कभी आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि अगर कोई महिला या को महिला बनी है तो वो कहाँ, किस देश से बिलोंग करती हैं, ठीक है, किस देश की रहने वाली हैं, तो उस देश का नाम ही पूछ लिया जाता है आपसे। तो देश का नाम याद रहे कि पोलैंड की ये रहने वाली हैं, ठीक। अब देखिए मिस वर्ल्ड से, से संबंधित चीज़ें और भी हैं, उनको देख लेते हैं। अगर भारत की पहली मिस वर्ल्ड आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे रीता फारिया भारत की पहली मिस वर्ल्ड थी। कब बनाई गई थी? ये उन्नीस सौ छियासठ में बनी थी। मिस यूनिवर्स 2021 कौन बना, बना था? तो हरनाज संधू बनी थी। ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जरूर याद रखिएगा आप कि मिस यूनिवर्स 2021 कौन बनाया गया था? हरनाज संधू बनाई गई थी। अच्छा, एक चीज़ और भी पूछ, पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में कि भारत ने अभी तक कितनी बार मिस वर्ल्ड और कितनी बार मिस यूनिवर्स का खिताब जीता? तो आप बताएंगे कि छः बार मिस वर्ल्ड और तीन बार मिस यूनिवर्स का खिताब भारत ने जीता है अभी तक। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग।
हुरून के ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो ये मुकेश अंबानी है। हुरून के ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी है। ओके, अब एक नोट करने वाला पॉइंट है इसमें, नोट कर लीजिएगा आप कि नायका की संस्थापक हैं फाल्गुनी नायर, ये भारत की नई अरबपति बनी है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है, इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा कि नायका की संस्थापक फाल्गुनी नायर, इनका नाम याद रखिएगा, फाल्गुनी नायर भारत की नई अरबपति बनी है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। इंस्टाग्राम की जगह पर रासग्राम लॉन्च करने का फैसला किसने किया है? ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चन। ये रूस ने लॉन्च किया है। इंस्टाग्राम की जगह पर रासग्राम लॉन्च करने का फैसला रूस ने लिया है। देखिए, चूंकि इस समय रसिया और यूक्रेन के मध्य विवाद चल रहे हैं, तो इनसे संबंधित कोई भी मैटर आपके पास आ रहा है तो वो इस समय इम्पॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि ये इस समय ज्वलंत मुद्दा है। रसिया और यूक्रेन से संबंधित मैटर कुछ भी आ रहा है वो इस समय आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाएगा, तो इसको ज़रूर आप लोग हाईलाइट करिएगा। ठीक है, तो इंस्टाग्राम की जगह पर रासग्राम लॉन्च करने का फैसला किसने किया? रूस ने किया है। अच्छा, एक चीज़ और है, टेलीग्राम हम लोग चलाते हैं, तो टेलीग्राम कहाँ का है ये बता सकते हैं आप लोग? ये टेलीग्राम जो है हम लोग का, टेलीग्राम नाम से लगता है कि ये इंडिया का है, बट ये इंडिया का नहीं है, ये रूस का है टेलीग्राम जो है हम लोग चलाते हैं जो, ठीक है, तो ये रूस का है, ये भी पता रखिएगा, ये ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग। भारत का पहला digital water bank aquarium launch किया गया किसके द्वारा? अरे कहाँ लॉन्च किया गया? भारत का पहला डिजिटल वाटर बैंक एक्वेरियम कहाँ लॉन्च किया गया? तो यह कर्नाटक के बेंगलुरु में लॉन्च किया गया है। ओके, कर्नाटक के बेंगलुरु में। अब चूंकि कर्नाटक आया है, थोड़ा सा हम कर्नाटक के विषय में जान लेते हैं। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु, यहीं पर लॉन्च किया गया है। तो आप कहाँ बताएंगे? कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में लॉन्च किया गया। मुख्यमंत्री कौन है वहाँ के? बसवराज एस बोम्मई हैं। नेशनल पार्क की बात की जाए तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान है कर्नाटक का। लोक नृत्य की बात की जाए तो यक्षगान यहाँ का इम्पोर्टेंट लोक नृत्य है। कर्नाटक से संबंधित कुछ और पॉइंट हैं जिनको आपको जानना बेहद आवश्यक है। पहला पॉइंट कि जैसे हिजाब विवाद मैंने कई बार बताया है। देखिए यही तरीका होता है कि आप कई बार चीज़ों को सुनते हैं, वो चीज़ें ऑटोमेटिक आपको याद हो जाती हैं, न तो लिखने की ज़रूरत पड़ती है न तो पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है, बल्कि आप सिर्फ सुन सुन के ही वो याद कर लेते हैं, समझ में आ जाता है कि ये मैटर है तो कहाँ से संबंधित है जी। इसके विषय में मैंने आपसे कई बार चर्चाएं की हैं। जैसे हिजाब विवाद, मैंने आपसे कहा था कि हिजाब विवाद अभी ज्वलंत मुद्दा था इस समय, अभी हाल ही में निर्णय भी सुनाया गया है हिजाब विवाद को लेकर, तो और ये ज्वलंत मुद्दा हो जाता है। ठीक, ठीक है। तो हिजाब विवाद कहाँ पर, कहाँ का मुद्दा था? ये कर्नाटक का था। कहाँ विवाद हुआ था? कर्नाटक में हुआ था। अब इससे इम्पोर्टेंट आपका ये पूछा जाएगा किस ज़िले में ये हिजाब विवाद का मैटर हुआ उठा, तो ये उडुपी जिला था, वहाँ ये मैटर उठा था। ठीक है, उडुपी जिला में। अब एक चीज़ और है इसमें कर्नाटक से संबंधित, आपसे पूछा जाए कि एक्स गार्जियन सैन्य अभ्यास कहाँ किया गया, तो कर्नाटक में किया जाता है ये एक्स गार्जियन सैन्य अभ्यास। और किनके मध्य? तो भारत और जापान के मध्य। इसको भी मैंने कई बार बताया है आपको। ठीक है, तो ये सब पॉइंट जो है याद किए रखिए। और हो सके तो आप पेज एक बनाकर, मैंने ये भी बताया आपको कि ए फोर का पेज लेकर बीस से फाड़ लीजिए और वहाँ पर सैन्य अभ्यास लिखिए। सभी सैन्य अभ्यास जनवरी के हैं तो जनवरी, फरवरी है तो फरवरी, मार्च चल रहा है तो मार्च, ठीक, ये पूरे सैन्य अभ्यास वहाँ पे लिखते जाइए। और लास्ट मोमेंट में जैसे आपने जनवरी का पूरा सैन्य अभ्यास लिख लिया, उसके बाद उसमें जो इम्पोर्टेंट है आपके उसको हाईलाइट कर दीजिए कि ये हमें पढ़ना है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आपका, इसको नहीं छोड़ के जाना हमें एग्जाम में। तो सबसे पहले उसी को याद कर लीजिए आप। उसके बाद जो अतिरिक्त बचते हैं उनको देख लिया करिए। अगर आप डेली भी देख लेंगे उनको तो भी वो याद हो जाएंगे आपको। तो ये तो एक एग्जाम्पल के रूप में मैं सिर्फ सैन्य अभ्यास बता रहा हूँ, इससे संबंधित और भी चीज़ें आप बना सकते हैं। दिवस बना सकते हैं, पुरस्कार बना सकते हैं, निधन बना सकते हैं कि कौन-कौन व्यक्ति मरे हैं। अगर आप छोटी-छोटी चीज़ों को अगर ए फोर के पेज में फाड़ कर बनाते हैं तो ये बहुत ही सहूलियत होता है, आपके पढ़ने में आरामदायक होता है। एक बार आप करके देखिए, न विश्वास हो आपको तो ये एक बार करिएगा, खुद ब खुद विश्वास हो जाएगा कि कितना अच्छा लगता है बनाने में। जनवरी का अलग, फरवरी अलग, मार्च अलग, बहुत ही बढ़िया लगता है। और कभी भी क्वेश्चन आएगा तो वो आप सॉल्व करेंगे ही करेंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग। भारत का पहला डिजिटल वाटर बैंक, ये हमने बताया कि कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में। नेक्स्ट है, सबसे कम मातृ मृत्यु दर के मामले में शीर्ष राज्य कौन है? तो सबसे कम मातृ मृत्यु दर के मामले में शीर्ष राज्य है केरल। ओके, और जब आपसे पूछा जाए कि भारत का सबसे ज़्यादा मातृ मृत्यु अनुपात वाला राज्य कौन है, तो आप बताएंगे पश्चिम बंगाल। ठीक है, दोनों क्वेश्चन आप जानते रहिए। देखिए केरल की बात आई है तो केरल में आपको पता होना चाहिए राजधानी क्या है केरल की, तिरुवनंतपुरम है राजधानी है। शास्त्रीय नृत्य की बात की जाए तो कथकली मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका यहाँ का नृत्य है, तो यह केरल का है शास्त्रीय नृत्य। ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं हम लोग।
यूके चिल्ड्रन बुक अवार्ड के लिए किसे चुना गया है? तो यूके चिल्ड्रन बुक अवार्ड के लिए मंजीत मान को चुना गया है। अच्छा, किस पुस्तक के लिए चुना गया है? तो उनकी एक पुस्तक है द क्रॉसिंग के लिए इन्हें चुना गया है, ये भी याद रखिएगा। जब आप ये पूछा जाए किसको चुना गया है और किस पुस्तक के लिए, तो ये भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें, एक तो इनका नाम, दूसरी इनकी पुस्तक का नाम, ये दोनों चीज़ें आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग। मूडीज ने वर्ष 2022 में भारत की वृद्धि दर अनुमान को घटाकर कितना किया? तो मूडीज ने वर्ष 2022 में भारत की वृद्धि दर अनुमान को घटाकर 9.1% कर दिया। पहले कितनी थी? पहले 9.5% थी, 9.5% से घटाकर 9.1% कर दिया। चूँकि ये जो अनुमान है वो अधिकतर चेंज होते रहते हैं, तो ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। फिर भी अगर आपका एग्ज़ाम जैसे नज़दीक में है तो नज़दीक में जो भी अनुमान इन्होंने लगाया है तो वो पढ़ लिया करिए, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अगर अभी एग्ज़ाम नहीं है तो ये इतने अभी इम्पोर्टेंट नहीं है, इसलिए क्योंकि ये हमेशा बदलते रहते हैं, कभी 9.5 हो जाएगा, कभी 9.1 हो जाएगा, तो ये ऐसे ही बदलते रहते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग। गंगा से ब्रह्मपुत्र जाने वाला अब तक का सबसे लंबा जहाज कौन बना है? तो गंगा से ब्रह्मपुत्र जाने वाला अब तक का सबसे लंबा जहाज बना एम वी रामप्रसाद बिस्मिल जहाज। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका क्वेश्चन, इसको ध्यान दीजिएगा, नाम याद रखिएगा, एम वी रामप्रसाद बिस्मिल जहाज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ई डाटो ई ऑटो के पंजीकरण और खरीद के लिए माई ईवी पोर्टल किसने लॉन्च किया? तो ई ऑटो के पंजीकरण और खरीद के लिए माई ईवी, ईवी मतलब electrical vehicle, my EV portal Delhi द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। अब देखिए ईवी है तो ईवी से संबंधित कितनी चीज़ें हैं उसको हम देख लेते हैं। देखिए एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है आप कि भारत का पहला स्मार्ट मैनेज्ड चार्जिंग स्टेशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया? दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक है, दिल्ली में खोला गया था। भारत में स्थित सबसे ऊंचाई पर स्थित ईवी चार्जिंग स्टेशन पूछा जाए तो आप बताएंगे हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भारत में सबसे ऊंचाई पर, चूंकि हिमाचल प्रदेश ऊंचा है, पहाड़ियों पर स्थित है वह, तो इसलिए ऊंचाई पर वो खोला गया है। अच्छा, ईवी फ्रेंडली हाईवे पूछा जाए आपसे तो दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे आप बताएंगे, ठीक है, EV friendly highway, Delhi Chandigarh highway. सबसे बड़ा चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया जा रहा है, कहाँ स्थापित किया जा रहा है? गुड़गांव हरियाणा में स्थापित किया जा रहा है। तो इतनी चीज़ें आपकी ईवी से संबंधित थी, ये एक जगह आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि ईवी से संबंधित, इलेक्ट्रिकल व्हीकल से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो वो क्वेश्चन गलत ना हो।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, लास्ट पॉइंट है हमारा, भारत की सबसे बड़ी कोयला उत्पादक फर्म कौन बनी? तो भारत की सबसे बड़ी कोयला उत्पादक फर्म महानदी कोलफील्ड लिमिटेड बन गई है। ओके, तो बस ये थे आज के top ten most important questions. I hope video आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। ओके, और इससे मैंने, मैं इसमें एविडेंस का नया ही वीडियो डाला हूँ। जिस लॉ स्टूडेंट ने अगर वीडियो वो न देखा हो तो प्लीज़ मेरे प्लेलिस्ट में जाइएगा। हर प्लेलिस्ट में अलग-अलग चीज़ें बनी हुई हैं। daily current affairs का अलग बना है, एविडेंस का अलग बना हुआ है और कुछ वीडियो मैंने राजव्यवस्था की भी डाली हुई है, उनको भी आप देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ उन वीडियो को भी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए आज के क्वेश्चंस को देख लेते हैं हम लोग। आज का क्वेश्चन है, भारत ने कब तक शून्य शुद्ध कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है? आपके ऑप्शन है 2030, 2037, 2047, 2070। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में पहला हाइड्रोजन आधारित संयंत्र स्थापित किया जाएगा? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश। तो इनके आंसर आप कमेंट के माध्यम से मुझे बताइएगा कि इसमें से क्या सही है। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.